Good afternoon dear students आज हम पढ़ेंगे थोड़ा बहुत ट्रिकी अप्रोच के थ्रू जो आपकी Beta oxidation है। Beta oxidation आपको थ्योरेटिकल वाइज तो देखना ही है, लेकिन जो हमारा मतलब इसमें जो मेन चीज है that is reaction. Reaction में क्या फंदा है आपके रिएक्शन में, खाली आपको चार स्टेप्स याद रखने हैं। Beta oxidation पहले मैं सिंपल बोलूँगा क्या करना है आप लोगों को। आप लोगों को खाली चार स्टेप्स याद रखने हैं। पहले वाले स्टेप में आपको डेहाइड्रोजनेशन हो जाएगी। डेहाइड्रोजनेशन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ टू हाइड्रोजन्स। दो हाइड्रोजन्स निकल जाएँगे। दो हाइड्रोजन जहाँ भी निकलते हैं फैटी एसिड में या फैटी एसिड को एंजाइम ए में, तो वहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा पहले स्टेप में। दूसरे स्टेप में अब ये डबल बॉन्ड बन गया, इस पे हमें हाइड्रेशन करनी है। हाइड्रेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ वाटर। अगर हमारे पास अब डबल बॉन्ड बन गया, अब हम जब इसमें वाटर ऐड करेंगे तो OH ग्रुप एक पोजीशन पे अटैच हो जाएगा, H group एक पोजीशन पे अटैच हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। ये दूसरा स्टेप है। तीसरे स्टेप में आपको फिर से करना है डेहाइड्रोजनेशन। डेहाइड्रोजनेशन जो मैंने ऑलरेडी बोला that is removal of two hydrogen, लेकिन इसमें एक ही पोजीशन पे हो जाएगा, इसमें दो पोजीशन पे हुआ था। अगर हमारे पास अब ऐसे है, ये है हमारे पास ग्रुप, अब यहाँ दो हाइड्रोजन का रिमूवल होता है, that is removal of H2। तो पहले स्टेप में डिहाइड्रोजनेशन लेकिन अल्टरनेट पोजीशन पे, दूसरे में हाइड्रेशन एडिशन ऑफ वाटर, तीसरे में डिहाइड्रोजनेशन फिर लेकिन एक ही पोजीशन में, और चौथा जो स्टेप है that is cleavage. अब हमें क्लीवेज में क्या करना है, कोएंजाइम ऐड करने हैं दोनों। अगर हमें अब तोड़ना है ग्रुप, हमारे पास ऐसे है ए बी ग्रुप, हमें तोड़ना है, यहाँ भी एक कोएंजाइम ऐड करना है, यहाँ भी कोएंजाइम ऐड करना है, खत्म हो गई ये वाली रिएक्शन। बस सिंपल फंदा है। पहले स्टेप में डिहाइड्रोजनेशन, दूसरे में हाइड्रेशन, तीसरे में डिहाइड्रोजनेशन, चौथे में cleavage. Let us start with beta oxidation. अब हम देखेंगे इस वाले रिएक्शन में कैसे होता है। हम पहले वाले स्टेप में सिंपल हम क्या लेंगे, पहले फैटी एसिड को एंजाइम। फैटी एसिड का मतलब होता है long chain of fatty acids. Long chain हम बनाएँगे जैसे ये, ख्याल रखना सिंपल है, फंदा वही लगाना है। लॉन्ग चेन का मतलब होता है बहुत लंबा वाला, 18, 21, 20, 14, 16 वाला जो मैंने ऑलरेडी पढ़ाया आप लोगों को। ऐसे देखो यहाँ तक लंबा वाला चेन है, फिर मैंने एक कार्बन को हाइड्रोजन इसको खोल दिया इस वाली रिएक्शन को, यहाँ भी खोलूँगा वैसे ही, देखो, फिर उसके बाद ऐसे होता था हमारा एसिड, लेकिन इसमें हमने कोएंजाइम ऐड किया है, जैसे यही यहाँ OH के बदले SCO add किया है, बस ये हर जगह हो जाएगा। कोएंजाइम जो आपका है ये हर जगह हो जाएगा, इसीलिए इसका नाम है फैटी एसाइल। ये एसाइल ग्रुप है, अगर एस्टाइल ग्रुप होता था, एस्टाइल बोलते हैं, this is acyl group, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं that is fatty acyl coenzyme, fatty acyl coenzyme. बस फैटी तो ये इतना बड़ा लंबा चेन है, एसाइल कोएंजाइम ये वाला चीज है, इसलिए इसका नाम। अब इसी, इसी फैटी एसाइल कोएंजाइम को ले लो और इसी पे हम रिएक्शंस करेंगे। पहले में क्या करेंगे हम, पहले वाले स्टेप में हम क्या करेंगे, डिहाइड्रोजनेशन। डिहाइड्रोजनेशन, डिहाइड्रोजनेशन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ टू हाइड्रोजन्स। लेकिन आपको बस थोड़ा बहुत याद रखना है, F A D, F A D H two, F A D दो हाइड्रोजन निकल गए इसके साथ एफ ए डी ने क्या करेंगे, लेकिन अल्टरनेट पोजीशन पे क्या करना है, अगर हम दो हाइड्रोजन इनको अल्टरनेट, ये इस वाले कार्बन पे this is one, this is second, second और थर्ड पे हमें निकालना है, इस और इसको हम निकालेंगे, ये यहाँ आ जाएगा और ये यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से डबल बॉन्ड बन जाएगा। देखो फिर से मैं बना रहा हूँ वही C H three C H two whole N C H, एक वही रहेगा, डबल बॉन्ड बीच में आ गया, दूसरा हाइड्रोजन वही रहेगा, दो हाइड्रोजन निकाले, बाकी वही बन जाएगा एस सी ओ ई। अब स्टार्ट करो नेमिंग, देखो सिंपल नेम है वन टू थ्री, ठीक है। आप इसको नाम ये भी दे सकते हो ट्रांस, देखो this is, these are trans, trans, trans ene, trans ene coenzyme, trans enoyl coenzyme, इसका नाम हम दे सकते हैं सिंपल ट्रांस। ये ट्रांस पोजीशन पे है, अपोजिट पोजीशन पे, this is trans enoyl coenzyme. Coenzyme तो नॉर्मल सेम ही रहेगा क्योंकि this group is there. फिर उसके बाद क्या है, पहले स्टेप में हमने डिहाइड्रोजनेशन किया, अब फिर से हम क्या करेंगे, हाइड्रेशन। हाइड्रेशन का मतलब होता है एडिशन ऑफ वाटर। हाइड्रेशन कहां कहां हो जाएगी, OH यहां ऐड हो जाएगा, OH यहां ऐड हो जाएगा, H यहां ऐड हो जाएगा, यहां OH यहां ऐड हो जाएगा या H add हो जाएगा। आपको इतनी स्टीरियोकेमिस्ट्री भी नहीं देखनी है, आप क्या करोगे, आप ऐड करोगे इस वक्त OH करोगे यहां ऐड, H यहां करोगे ऐड, ठीक है। सिंपल देखो C H three C H two whole N C H, यहां हमने OH ऐड किया, यहां हमने H add किया, बाकी वही सेम रहेगा।
ओके, अब हम क्या करेंगे, फिर से जो और एक स्टेप है दैट इज डिहाइड्रोजनेशन। डिहाइड्रोजनेशन का मतलब होता है रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन, लेकिन किस पोजीशन पे, एक ही पोजीशन पे। एक ही पोजीशन का मतलब होता है यहां से हमने निकाला, ऐसे इसको रिमूव कर रहे हैं तो हाइड्रोजन निकल गया, यहां से कीटोन बन जाएगा। चलो बना दो, यहां हम यहां बनाएंगे, अब फिर से बनाएंगे सी एच थ्री, लंबा चेन तो वैसे ही रहेगा, सी एन, ये कीटोन ऐसे बन जाएगा, सी बाकी तो सेम ही रहेगा, सी ओ एस सी ओ ए, इसका नाम आप सिंपल वही दे सकते हो। यहां से स्टार्ट करो, one two three, three keto coenzyme, acyl coenzyme, three keto, keto position है, थ्री, तीन पोजीशन पे है, और एसाइल कोएंजाइम और fatty acyl coenzyme, it depends upon you. अब चौथे स्टेप में क्या बोला मैंने, क्लेवेज हो जाएगा, क्लेवेज। चौथे स्टेप में क्या हो जाएगा इसमें, क्लेवेज, और आपको एक एंजाइम डालना है सी ओ ए एस एच, बस ये ख्याल आपको ये रखना है। डाल दिया, क्लेवेज करो यहां, क्लेवेज हम यहां से करेंगे इसको, ओके, सिंपल क्लेवेज करेंगे। जो H है ये आ जाएगा यहां, जो एस सी ओ ए है वो यहां ऐड हो जाएगा, तो करो ऐड। देखो क्लेवेज हमने तोड़ दिया, हमने ये molecule, C H three C H two whole N C O, यहां से एस सी ओ ए यहां लगाएंगे हम, एस सी ओ ए, और जो यहां हाइड्रोजन बचा है वो इस वाले पोजीशन पे हम लगाएंगे, that is C H H H, ये प्लस है, दो मॉलिक्यूल्स में टूट गया, बाकी सेम रहेगा। So this is the reaction of beta oxidation. Simple है, पहले वाले स्टेप में डिहाइड्रोजनेशन हो गई अल्टरनेट पोजीशन पे, दूसरे में क्या हो गई हमारे डबल बॉन्ड बन गया, फिर हाइड्रेशन हो गई, addition of hydrogen of water, यहां OH यहां H हो जाएगा, तीसरे में फिर से डिहाइड्रोजनेशन लेकिन एक ही पोजीशन पे हो गई, और चौथे में क्या हो गया, क्लीवेज हो गया। बस this is simple tricky approach of beta oxidation. Hopefully you got all this. Thank you for your cooperation.
Forget what they doing, keep on.